आप सबको जय मसीह की। आज हम करेंगे Bible study और हम पढ़ेंगे Niti vachan के कुछ वचन को जो हमारी समझ के लिए बताए गए हैं परमेश्वर के द्वारा, और जो हमें बताया गया है कि हमें किस वचन के द्वारा क्या-क्या करना चाहिए। और इससे पहले हम पढ़ेंगे भजन संहिता का 144, विजय प्राप्ति पर धन्यवाद की प्रार्थना। जब दाऊद को विजय प्राप्ति हुई तब उसने एक भजन गाकर अपने परमेश्वर, अपने परम प्रधान यहोवा का धन्यवाद किया। तो दाऊद कहता है, धन्य है यहोवा जो मेरी चट्टान है, वह मेरे हाथों को लड़ने और युद्ध करने के लिए तैयार करता है। वह मेरे लिए करुणाधीन और गढ़, ऊँचा स्थान और छुड़ाने वाला है। वह मेरी ढाल और शरणास्थान है, जो मेरी प्रजा को मेरे वश में कर देता है। है यहोवा, मनुष्य क्या है कि तू उसकी सुधि लेता है, या आदमी क्या है कि तू उसकी कुछ चिंता करता है। मनुष्य तो सांस के समान है, उसकी, उसके दिन ढलती हुई छाया के सामना समान है। है यहोवा, अपने स्वर्ग को नीचा करके उतर आ, पहाड़ों को छू, तब उनमें धुआँ उठेगा। बिजली कड़कड़ाकर उनको तीतर बितर कर दे और तीर चलाकर उनको घबरा दे। अपने हाथ ऊपर से बढ़ाकर मुझे महासागर से उबार, अर्थात परदेशियों के वश से छुड़ा। उनके मुँह से तो व्यर्थ बातें निकलती हैं और उनके दाहिने हाथ से धोखे के काम होते हैं। है परमेश्वर, मेरी तेरी, मैं तेरी स्तुति का नया गीत गाऊँगा। मैं दस तार वाली सारंगी बजा बजा कर तेरा धन्यवाद गाऊँगा। तू राजाओं का उद्धार करता है और अपने दास दाऊद को तलवार की मार से बचाता है। तू मुझको उबार और परदेशियों के वश से छुड़ा ले, जिनके मुँह से व्यर्थ बातें निकलती हैं और जिनका दाहिना हाथ झूठ का दाहिना हाथ है। वह हमारे बेटे जवानी के समय पौधे के समान बड़े हुए हों और हमारी बेटियाँ उन कोने वाले खंभों के समान हों जो महल के लिए बनाई जाएँ।
जब हमारे खत्ते भरे रहें और उनमें भांति भांति का अन्न रखा जाए और हमारी भेड़ बकरियाँ हमारे मैदानों में हजारों हजार बच्चे जने, जब हमारे बैल खूब लदे हुए हों, जब हमें ना विध्यान हो और ना हमारा कहीं जाना हो और ना हमारे चौकों में रोना पीटना हो, तो इस दशा में जो राज्य हो वह क्या ही धन्य होगा। जिस राज्य का परमेश्वर यहोवा है, क्या वह धन्य ही है। आमीन। चलिए अब हम चलते हैं Bible study की ओर और Niti vachan से पढ़ेंगे अध्याय 8। बुद्धि की प्रशंसा में परमेश्वर कहता है, बुद्धि की प्रशंसा में क्या बुद्धि नहीं पुकारती है? क्या समझ ऊंचे शब्दों से नहीं बोलती है? वह तो ऊंचे स्थानों पर मार्ग की ओर त्रिमुहानियों में खड़ी होती है, फटकों के पास नगर के बैठाव में और द्वारों ही में वह ऊंचे स्वर से कहती है, है मनुष्य, मैं तुमको पुकारती हूँ और मेरी बात सब आदमियों के लिए है। है भोलो, चतुराई सीखो और है मूर्खो, अपने मन में समझ लो। सुनो, क्योंकि मैं उत्तम बातें कहूँगी और जब मुंह खोलूंगी तब उससे सीधी बातें निकलेंगी, क्योंकि मुझसे सच्चाई की बातें का वर्णन होगा। दुष्टता की बातों से मुझको घृणा आती है। मैं मुंह की सब बातें धर्म की होती हैं, उनमें से कोई टेढ़ी या उलट फेर की बात नहीं निकलती है। समझ वाले के लिए सब सहज और ज्ञान प्राप्त करने वाले के लिए अति सीधी है। चांदी नहीं, मेरी शिक्षा ही को लो और उत्तम कुंदन से बढ़कर ज्ञान को ग्रहण करो, क्योंकि बुद्धि मूंगे से भी अच्छी है और सारी मनभावनी वस्तुओं में कोई भी उसके तुल्य नहीं है। मैं जो बुद्धि हूँ, चतुराई में वास करती हूँ और ज्ञान और विवेक को प्राप्त करती हूँ। यहोवा का भय मानना बुराई से बैर रखना है। घमंड, अहंकार और बुराई बुरी चाल से और उलटफेर की बातों से भी बैर रखती हूँ। उत्तम युक्ति और खरी बुद्धि मेरी ही है। मैं तो समझ हूँ और पराक्रम भी मेरा है। मेरे ही द्वारा राजा राज करते हैं और अधिकारी धर्म से विचार करते हैं।
मेरे ही द्वारा राजा हकीम और रईस और पृथ्वी के सब न्यायी शासन करते हैं। जो मुझसे प्रेम रखते हैं उनमें मैं भी प्रेम रखती हूँ। जो मुझको यत्न से तड़कते उठाकर खोजते हैं वह मुझको पाते हैं। धन और प्रतिष्ठा मेरे पास है, वरन ठहरने वाला धन और धर्म भी है। मेरा फल चोखे सोने से वरन कुंदन से भी उत्तम है और मेरी उपज उत्तम चांदी से अच्छी है। मैं धर्म के मार्गों में और न्याय की डगरों के बीच में चलती हूँ, जिससे मैं अपने प्रेमियों को परमार्थ का भागी कहूँ और उनके भंडारों को भर दूँ। यहोवा ने मुझे काम करने के आरंभ में वरन अपने प्राचीन काल के कामों से भी पहले उत्पन्न किया। मैं सदा से वरन आदि से ही पृथ्वी की सृष्टि से पहले ही से ठहराई गई हूँ। जब ना तो गहरा सागर था और ना जल के स्रोत थे, तब से ही मैं उत्पन्न हुई। जब पहाड़ और पहाड़ियाँ स्थिर ना की गई हैं थी, तब से ही मैं उत्पन्न हुई। जब यहोवा ने ना तो पृथ्वी और ना मैदान, ना जगत, ना धूल की परमाणु बनाते थे, इनसे पहले से मैं उत्पन्न हुई। जब उसने आकाश को स्थिर किया तब मैं वहाँ थी। जब उसने गहरे गहरे सागर के ऊपर आकाशमंडल ठहराया, जब उसने आकाशमंडल को ऊपर से स्थिर किया और गहरे सागर के सोते फूटने लगे। जब उसने समुद्र की सीमा ठहराई कि जल उसकी आज्ञा का उल्लंघन ना कर सके, और जब वह पृथ्वी की नींव को डोरी लगाता था, तब मैं कारीगर की सी उसके पास थी और प्रतिदिन मैं उसकी प्रशंसा करती थी और हर समय उसके सामने आनंदित रहती थी। मैं उसकी बसाई हुई पृथ्वी से प्रसन्न थी और मेरा सुख मनुष्य की संगति से होता था। इसलिए अब है मेरे पुत्रों, मेरी सुनो। क्या ही धन्य हैं वह जो मेरे मार्ग को पकड़ रहते हैं। शिक्षा को सुनो और बुद्धि को जाओ, उसके विषय में अनसुनी ना करो।
क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो मेरी सुनता वरन मेरी डेवढ़ी पर प्रतिदिन खड़ा रहता है और मेरे द्वार के खंभों के पास दृष्टि लगाए रहता है। क्योंकि जो मुझे पाता है वह जीवन को पाता है और यहोवा उससे प्रसन्न होता है। परंतु जो मेरे अपराध करता है वह अपने ही पर उपद्रव करता है कि जितने मुझसे बैर रखते हैं वह मृत्यु की सी प्राप्ति रखें। अब हम पढ़ेंगे अध्याय नौ, बुद्धिमानी और मूर्खता। परमेश्वर हमको हर समय समझाता रहता है कि सत्य मार्ग पर चलो, सब कुछ सत्य करो, कुछ भी किसी का छल, कठोरता, किसी के लिए मन में कुछ गलत चीज़ ना करो। अब परमेश्वर हमको समझा रहा है बुद्धिमानी और मूर्खता में हमको बता रहा है। तो आइए हम चलते हैं आगे। बुद्धि ने अपना घर बनाया और उसके सातों खंभे गड़े हुए हैं। उसने अपने पशु वध करके अपने दाखमधु में मसाला मिलाया है और अपनी मेज लगाई है। उसने अपनी सहेलियाँ सबको बुलाने के लिए मेज भेजी। वह नगर के ऊँचे स्थानों की चोटी पर पुकारती हैं, जो कोई भोला है वह मुड़कर यहीं आए, और जो निर्बुद्धि है उससे वह कहती हैं, आओ मेरी रोटी खाओ और मेरे मसाला मिलाकर हुए दाखमधु को पियो। भोलों का संग छोड़ो और जीवित रहो, समझ के मार्गों में सीधा चलो। जो ठट्ठा करने वालों को शिक्षा देता है वह अपमानित होता है, और जो दुष्ट जन को डांटता है वह कलंकित होता है। ठट्ठा करने वालों को ना डांट, ऐसा ना हो कि वह तुझसे वैर रखे। बुद्धि को डांट, वह तुझसे प्रेम रखेगा। बुद्धि को शिक्षा दे, वह अधिक बुद्धिमान होगा। धर्मी को चिंता दे, वह अपनी विद्या बढ़ाएगा। यहोवा का भय मानना बुद्धि का आरंभ है, और परम पवित्र ईश्वर को जानना ही समझ है। मेरे द्वारा तो तेरी आयु बढ़ेगी और तेरे जीवन के वर्ष अधिक होंगे। यदि तू बुद्धि हो तो बुद्धि का फल तू ही भोगेगा, और यदि तू ठट्ठा करे तो दंड केवल तू ही भोगेगा। मूर्खता रूपी स्त्री बकबक करने वाली है, वह तो भोली है और कुछ नहीं जानती। वह अपने घर के द्वार में और नगर के ऊँचे स्थानों में अपने आसन पर बैठी हुई है। वह बटोही अपना अपना मार्ग करते हुए सीधे चले जाते हैं। उनको यह कहकर पुकारती है, जो कोई भोला है वह मुड़कर यहीं आए। जो निर्बुद्धि है वह उसे कहती है, चोरी का पानी मीठा होता है और लुके छिपे की रोटी अच्छी लगती है। वह ये नहीं जानता कि वह मरे हुए पड़े हुए हैं और उस स्त्री के नेवतहारी अधोलोक के निचले स्थानों में पहुँचे हुए हैं। अब हम पढ़ेंगे अध्याय दस, सुलेमान के Niti vachan. सुलेमान भी <clears throat> Niti vachan बोलता है। तो आगे देखते हैं हम क्या कहता है सुलेमान। सुलेमान कहता है, बुद्धिमान पुत्र से पिता आनंदित होता है, परंतु मूर्ख पुत्र से कारण माता उदास रहती है। दुष्टों के रखे हुए धन से लाभ नहीं होता, परंतु धर्म के कारण मृत्यु से बचाव होता है। धर्मी को यहोवा भूखे मरने नहीं देता, परंतु दुष्टों को अभिलाषा वह पूरी होने नहीं देता। जो काम में ढिलाई करता है वह निर्धन हो जाता है, परंतु कामकाजी लोग अपने हाथों के द्वारा धनी होते हैं। जो बेटा धूप काल में बटोरता है वह बुद्धि से काम करने वाला है, परंतु जो बेटा कटने के समय भारी नींद में पड़ रहता है वह लज्जा का कारण होता है। धर्मी पर बहुत से आशीर्वाद होते हैं और उपद्रव दुष्टों का मुँह छा लेता है। धर्मी को स्मरण करके लोग आशीर्वाद देते हैं, परंतु दुष्टों का नाम मिट जाता है। जो बुद्धिमान है वह आशाओं को स्वीकार करता है, परंतु जो बकवादी और मूढ़ है वह पछाड़ खाता है। जो खराई से चलता है वह निडर चलता है, परंतु जो टेढ़ी चाल चलता है उसकी चाल प्रकट हो जाती है। जो नैन से सहन करता है उससे और को दुख मिलता है, और जो बकवादी और मूढ़ है वह पछाड़ खाता है। धर्मी का मुँह तो जीवन का स्रोता है, परंतु उपद्रव दुष्टों का मुँह छा लेता है। बैर से तो झगड़े उत्पन्न होते हैं, परंतु प्रेम के सब अपमान अपराध ढांप जाते हैं। समझ वालों समझ वालों के वचनों में बुद्धि पाई जाती है, परंतु निर्बुद्धि की पीठ के पीछे कोड़ों कोड़े हैं। बुद्धिमान लोग ज्ञान को रख छोड़ते हैं, परंतु मूढ़ के बोलने वालों से विनाश निकट आता है। धनी का धन उसका दृढ़ नगर है, परंतु कंगाल की निर्धनता उसके विनाश का कारण है। धर्मी का परिश्रम जीवन के लिए होता है, परंतु दुष्ट के लाभ के पाप होता है। जो शिक्षा पर चलता है वह जीवन के मार्ग पर है, परंतु जो डांट से मुँह मोड़ता है वह भटकता है।
जो बैर को छिपा रखता है वह झूठा बोलता है और जो झूठी नींद फैलाता है वह मूर्ख हो है। जहाँ बहुत बातें होती हैं वहाँ अपराध भी होता है, परंतु जो अपने मुँह को बंद रखता है वह बुद्धि से काम करता है। धर्मी के वचन तो उत्तम चांदी हैं, परंतु दुष्टों का मन बहुत हल्का होता है। धर्मी के वचनों से बहुत का पालन होता पोषण होता है, परंतु मूढ़ को मूढ़ लोग निर्बुद्धि होना के कारण जा मर जाते हैं। धन यहोवा की आशीष से ही मिलता है और वह उसके साथ दुख नहीं मिलता। मूर्ख को तो महापाप करना हँसी की बात जाने पड़ती है, परंतु समझने वाले पुरुष में बुद्धि रहती है। दुष्ट जन जिस विपत्ति में से डरता है वह उस पर आ पड़ती है, परंतु धर्मियों की लालसा पूरी होती है। बवंडर निकल जाते हैं, दुष्ट जन लोप जाते हैं, परंतु धर्मी सदा लो स्थिर है। जैसे दांत को सिरका और आँख को धुआँ, वैसे आलसी उनको लगता है जो वो कहीं भेजते हैं। धर्मियों को आशा रखने में आनंद मिलता है, परंतु दुष्टों की आशा टूट जाती है। यहोवा खरे मनुष्य का गढ़ ठहरता है, परंतु अनर्थकारियों का विनाश होता है। धर्मी सदा अटल रहेगा, परंतु दुष्ट पृथ्वी पर पसंद न पाएगा। धर्मी के मुख से बुद्धि टपकती है, पर उलटफेर की बात करने वालों की जीभ काटी जाएगी। धर्मी ग्रहण योग्य बात समझकर बोलता है, परंतु दुष्टों के मुँह मुँह से उलटफेर ही बातें निकलती हैं। छल से तराजू छल के तराजू से यहोवा को घृणा आती है, परंतु वह पूरे बटखरे से प्रसन्न होता है। जब अभिमान होता है तब अपमान भी होता है, परंतु नम्र लोग में बुद्धि होती है। सीधे लोग अपनी खराई से अगुवाई पाते हैं, परंतु विश्वासघाती अपने कपट से नष्ट होते हैं। कोप के दिन धन से कुछ लाभ नहीं होता, परंतु धर्म मृत्यु से भी बचता है। खरे मनुष्य का मार्ग धर्म के कारण सीधा होता है, परंतु दुष्ट अपनी दुष्टता के कारण गिर जाता है। सीधे लोग का बचाव उनके धर्म के कारण होता है, परंतु विश्वासघाती लोग अपने ही दुष्ट दुष्टता में फंसते हैं। जब दुष्ट मरता है तब उसकी आशा टूटती है और अधर्मी की आशा व्यर्थ होती है। धर्मी विपत्ति से छूट जाता है, परंतु दुष्ट उसकी विपत्ति में पड़ जाता है। भक्तिहीन जन अपने पड़ोसी को अपने मुँह की बात से बिगाड़ता है, परंतु धर्मी लोग ज्ञान के द्वारा बचाया जाता है। जब धर्मियों का कल्याण होता है तब नगर के लोग को प्रसन्न होते हैं।
परंतु जब दुष्ट लोग नष्ट होते हैं तब जय जयकार होता है। सीधे लोगों के आशीर्वाद से नगर की बढ़ती होती है, परंतु दुष्टों के मुंह की बातें बात से वह ढाया जाता है। जो अपने पड़ोसियों को तुच्छ जानता है वह निर्बुद्धि है, परंतु समझदार पुरुष चुपचाप रहता है। जो लुतराई करता फिरता है वह भेद प्रकट करता है, परंतु विश्वासयोग्य मनुष्य बात को छिपा रखता है। जहाँ बुद्धि की युक्ति नहीं वहाँ प्रजा विपत्ति में पड़ जाती है, परंतु समझी देने वाले की बहुतायत के कारण बचाव होता है। और जो परदेशी का उत्तरदायी होता है वह खड़ा बड़ा दुख उठाता है, परंतु जो जमानत लेने से घृणा करता है वह निडर रहता है। अनुग्रह करने वाली स्त्री प्रतिष्ठा नहीं खोजती है और उग्र लोग धन को नहीं खोजते। कृपालु मनुष्य अपने ही भला करता है, परंतु जो क्रूर है क्रूर है वह अपनी ही देह को दुख देता है। दुष्ट मिथ्या कमाई कमाता है, परंतु जो धर्म का बीज बोता है उसको निश्चय फल मिलता है। जो धर्म में दृढ़ रहता है वह जीवन पाता है, परंतु जो बुराई का पीछा करता है वह मृत्यु का कोर हो जाता है। जो मन के टेढ़े हैं उनसे यहोवा घृणा करता करता है, परंतु वह खरी चाल वालों से प्रसन्न रहता है। मैं धृष्टता के साथ कहूँगा, बुरा मनुष्य निर्दोष न ठहरेगा, परंतु धर्मी का वंश बचाया जाएगा। जो सुंदर स्त्री विवेक नहीं रखती वह थुथुन में सोने की नाथ पहने हुए सूअर के समान है। धर्मियों की लालसा तो केवल भलाई की होती है, परंतु दुष्टों की आशा पर फल क्रोध ही होता है। ऐसे हैं जो छितरा देते हैं तो भी उनकी बढ़ती ही होती है, और ऐसे भी हैं जो यथार्थ से कम देते हैं और इन इससे उनकी घटती ही होती है। उदास प्राणी हृष्ट पुष्ट होता है, और जो दूसरों की खेती में सींचता है उसकी भी सिंचाई जाएगी। जो अपना अनाज रख छोड़ता है उसको लोग शाप देते हैं, परंतु जो उसे बेच देता है उसे लोग आशीर्वाद देते हैं। जो यत्न से भलाई करता है वह दूसरों की प्रशंसा खोजता है, परंतु जो दूसरों की बुराई का खोजी होता है उसी का बुराई पड़ी उसी पर बुराई आ पड़ती है। जो अपने धन पर भरोसा रखता है वह गिर जाता है, परंतु जो धर्म लोग नए पत्ते के समान लड़खड़ाते हैं। जो अपने घरानों को दुख देते हैं उनका भाग वायु ही होगा। और मूढ़ बुद्धिमान का दास हो जाता है और धर्मी का प्रतिफल जीवन का वश होता है। और बुद्धिमान मनुष्य लोगों के मन को मोह लेता है। देख, धर्मी को पृथ्वी पर फल मिलेगा, तो निश्चय है कि तू दुष्ट और पापी को भी मिलेगा। जो शिक्षा पाने के प्रीति रखते हैं वह ज्ञान से प्रीति रखते हैं, परंतु जो डांट से बैर रखता है वह पशु सरीखा है। भले मनुष्य से तो यहोवा प्रसन्न होता है, परंतु बुरी युक्ति करने वाले को वह दोषी ठहराता है। कोई मनुष्य दुष्टता के कारण स्थिर नहीं होता, परंतु धर्मियों की जड़ उखाड़ने नहीं देता। भली स्त्री अपने पति का मुकुट है, परंतु जो लज्जा के, के काम करती है वह मानो उसी की हड्डियों के सड़ने का कारण होती है। धर्मियों को कल्पनाएँ न्याय ही की होती हैं, परंतु दुष्टों की युक्तियाँ छल की होती हैं। दुष्टों की बातचीत हत्या करने वालों के लिए घात लगाने के विषय में होती है, परंतु सीधे लोग अपने मुँह की बात के द्वारा छुड़ाने वाले होते हैं। जब दुष्ट लोग उल्टे जाते हैं तब वह रहते ही नहीं, परंतु धर्मियों का घर स्थिर रहता है। मनुष्यों की बुद्धि के अनुसार उसकी प्रशंसा होती है, परंतु कुटिल तुच्छ जाना जाता है। जो रोटी की आस लगाए रहता है और बड़ाई मारता है, उससे दास रखने वाले छोटा मनुष्य भी उत्तम है। धर्मी अपने पशु के भी प्राण की सुधि रखता है, परंतु दुष्टों की दया भी निर्दया है। जो अपनी भूमि को जोतता है वह पेट भर खाता है, परंतु जो निकम्मों की संगत करता रहता है वह निर्बुद्धि ठहराता है। दुष्ट जन बुरे लोगों के जाल की अभिलाषा करते हैं, परंतु धर्मियों की जड़ हरी भरी रहती है। बुरा मनुष्य अपने दुर्वचनों के कारण फंदे में फंसता है, परंतु धर्मी संकट से निकास पाता है। सज्जन अपने वचनों के फल के द्वारा भलाई से तृप्त होता है, और जैसी जिसकी करनी वैसी उसकी भरनी होती है। मूढ़ को अपनी ही चाल सीधी जान पड़ती है, परंतु जो सम, सम्मति मानता है वह बुद्धिमान है। मूढ़ की रीस उसकी दिन प्रकट हो जाती है, परंतु चतुर अपमान को छिपा रखता है। जो सच बोलता है वह धर्म प्रकट करता है, परंतु जो झूठी साक्षी देता है वह छल प्रकट करता है। ऐसे लोग जिनका बिना सोच विचार का।
बोलना तलवार के समान चुभता है, परंतु बुद्धिमान के बोलने से लोभ चंगे होते हैं। सच्चाई सदा बनी रहेगी, परंतु झूठ पल भर का ही होता है। बुरी युक्ति करने वालों के मन में छल रहता है, परंतु मेल की युक्ति करने वालों को आनंद होता है। धर्मी को हानि नहीं होती, परंतु दुष्ट लोग सारी विपत्ति में डूब जाते हैं। झूठों से यहोवा घृणा करता है, परंतु जो विश्वास के काम करने में उनसे वह प्रसन्न होता है। चतुर मनुष्य ज्ञान को प्रकट नहीं करता, परंतु मूढ़ अपने मन ही को मूढ़ता ऊंचे स्थान से प्रचार करता है। कामकाजी लोग प्रभुता करते हैं, परंतु आलसी बेगार में पड़े जाते हैं। उदास मन दब जाता है, परंतु भली भांति से वह आनंदित होता है। धर्मी अपने पड़ोसियों की अगुवाई करता है, परंतु दुष्ट लोग अपने ही चाल के कारण भटक जाते हैं। आलसी अहे का पीछा नहीं करता, परंतु कामकाजी को अनमोल वस्तु मिलती है। धर्मी के मार्ग में जीवन मिलता है और उसकी पथ में मृत्यु का पता भी नहीं चलता। बुद्धिमान पुत्र पिता की शिक्षा सुनता है, परंतु ठट्ठा करने वाले घुड़की को भी नहीं सुनता। सज्जन अपनी बातों के कारण उत्तम वस्तु खा पाते हैं, परंतु विश्वासघाती लोगों का पेट उपद्रव से भरता है। जो अपने मुंह की चौकसी करता है वह अपने प्राण की रक्षा करता है, परंतु जो गाल बजाता है उसका विनाश ही जाता है। आलसी का प्राण लालसा तो करता है, परंतु उसको कुछ नहीं मिलता। कामकाजी हृष्ट पुष्ट हो जाते हैं। धर्मी झूठे वचनों के बगैर रखता है, परंतु दुष्ट लज्जा का कारण और लज्जित ही होता है। धर्म खरी चाल चलाने वालों की रक्षा करता है, परंतु पापी अपनी दुष्टता के कारण उलट जाता है। कोई तो धन बटोरता, परंतु उसके पास कुछ नहीं रहता, और ना कोई उड़ा देता तो भी उसके पास बहुत रहता है। प्राण की छुड़ती मनुष्य का धन है, परंतु निर्धन घुड़की को सुनता भी नहीं। धर्मियों की जो सी आनंद में के साथ रहती है, परंतु दुष्टों का दिया बुझ जाता है। झगड़े रगड़े केवल अहंकार ही से होते हैं, परंतु जो लोग सम्मानित मानते हैं उनकी पास बुद्धि रहती है। निर्धन के पास माल नहीं रहता, परंतु जो अपने परिश्रम से बटोरता उसकी बढ़ती होती है। जब आशा पूरी होने में विलंब होता है तो मन शिथिल होता है, परंतु जब लालसा पूरी होती है तब जीवन का वृक्ष लगता है। जो वचनों को तुच्छ जानता वह नष्ट हो जाता है, परंतु आज्ञा के डरवैयों को अच्छा फल मिलता है। बुद्धिमान की शिक्षा जीवन का सोता है और उसके द्वारा लोगों को मृत्यु में फंदों से बचा सकते हैं। सुबुद्धि के कारण अनुग्रह होता है, परंतु विश्वासघातियों के का मार्ग कड़ा होता है। सब चतुर तो ज्ञान से काम करते हैं, परंतु मूर्ख अपनी मूर्खता फैलाता है। दुष्ट दुष्ट दूत बुराई में फंसता है, परंतु विश्वास योग्य दूत से कुशल क्षेम होता है। जो शिक्षा को सुनी अनसुनाई करता है वह निर्धन होता है, अपमान पाता है, परंतु जो डांट को मानता उसकी महिमा होती है। लालसा का पूरा होना तो क्षण को तो प्राण को मीठा लगता है, परंतु बुराई से हटना मूर्खता के कारण को बुरा लगता है। बुद्धिमान की संगति पर तब भी तू भी बुद्धिमान हो जाएगा, परंतु मूर्ख का साक्षी नष्ट हो जाएगा। बुराई पापियों के पीछे पड़ती है, परंतु धाम धामर्थियों को धर्मियों को अच्छा फल मिलता है। भला मनुष्य अपने नाती पोतों के लिए सम्मानित छोड़ जाता है, परंतु पापी की संपत्ति धर्मियों के लिए रखी जाती है। निर्बल लोगों को खेती बाड़ी से बहुत भोजन मिलता है, परंतु ऐसे लोगों भी हैं जो अन्यों के कारण मिट जाते हैं। चतुर की बुद्धि की चाल का जानना है, परंतु मूर्खों की मूर्खता छल करना है। मूढ़ लोग पाप का अंगीकार करने को ठट्ठा जानते हैं, परंतु सीधे लोगों को विचार अनुग्रह होता है। मन अपना ही दुख जानता है और परदेशी उसके आनंद में हाथ नहीं डाल सकता। दुष्टों के घर का विनाश हो जाता है, परंतु सीधे लोगों के तंबू में आबादी होती है। ऐसा मार्ग है जो मनुष्य को ठीक जान पड़ता है, परंतु उसके अंत में मृत्यु ही मिलती है। हँसी के समय भी मन उदास होता है और आनंद के समय में शोक होता है। जिसका मन ईश्वर की ओर से हट जाता है वह अपनी चाल चलन का फल भोगता है। परंतु भला मनुष्य आप ही आप संतुष्ट होता है। भोला तो हर एक बात को सच्चा मानता है, परंतु चतुर मनुष्य समझ बूझ कर चलता है। बुद्धिमान डर कर बुराई से हटता है, परंतु मूर्ख ठिठ होकर निडर रहता है। जो छठ क्रोध करे वह मूर्खता का काम भी करेगा, और जो बुरी युक्तियों निकालता है उससे लोग बैर रखते हैं। भोलों का भाग मूर्खता ही होता है, परंतु चतुरों को ज्ञान रूपी मुकुट बांधा जाता है। बुरे लोग भले भोलों के समान सम्मुख और दुष्ट लोगों के धर्मी फटक पर दंडवत करते हैं।
निर्धन का पड़ोसी भी उससे घृणा करता है, परंतु धनी के बहुतेरे प्रेमी होते हैं। जो अपने पड़ोसियों को तुच्छ जानता है वह पाप करता है, परंतु जो दीन लोगों को अनुग्रह करता है वह धन्य होता है। जो बुरी युक्ति निकालता है, क्या वह भ्रम में नहीं पड़ता? भला ही युक्ति निकालने वालों से करुणा और सच्चाई का व्यवहार किया जाता है। परिश्रम से सदा लाभ होता है, परंतु बकवाद करने से केवल रोटी घटी होती है। बुद्धिमानों का धन उनका मुकुट ठहरता है, परंतु मूर्खों की मूर्खता निरी मूर्खता है। सच्चा साक्षी बहुत के कारण बचता है, परंतु जो झूठी बातें उड़ाता करता है उससे धोखा ही होता है। यहोवा के भय मानने को दृढ़ भरोसा होता है और उसके पुत्रों को शरणास्थान मिलता है। यहोवा का भय मानना जीवन का सोता है और उसके द्वारा लोग मृत्यु के फंदों से बच जाते हैं। राजा की महिमा प्रजा की बहुतायत से होती है, परंतु जहाँ प्रजा नहीं वहाँ हकीम का नाश हो जाता है। जो विलंब से क्रोध करने वाला है वह बड़ा समझकर है समझ वाला है, परंतु जो अधीन है वह मूर्खता को बढ़ती करता है। शांत मन तन का जीवन है, परंतु मन के जलने से हड्डियाँ भी जल जाती हैं। जो कंगाल पर अंधेर करता है वह उसके कर्ता की निंदा करता है, परंतु जो दरिद्र पर अनुग्रह करता है वह उसकी महिमा करता है। दुष्ट मनुष्य बुराई करता हुआ नष्ट हो जाता है, परंतु धर्मी को मृत्यु के समान समय भी शरण मिलती है। समझ वाले के मन में बुद्धि वास की रहती है, परंतु मूर्खों के अंतःकरण में जो कुछ है वह प्रकट हो जाता है।